हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सबका इस YouTube channel star study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लेकर आप सभी के लिए क्लास टेंथ वालों के लिए यहाँ पे साइंस विज्ञान का एक और मॉडल सेट प्रैक्टिस क्वेश्चंस, इस तरीके के काफ़ी सारे मॉडल सेट प्रैक्टिस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इस मॉडल सेट में विज्ञान के जितने भी चैप्टर्स है, चाहे आप केमिस्ट्री ले लो, फिजिक्स ले लो, बायोलॉजी ले लो, मतलब हर तरह के क्वेश्चन आप लोगों को इस मॉडल सेट में देखने को मिलेंगे। अगर आप भी क्लास टेंथ के छात्र हैं, मैट्रिक के छात्र हैं, आने वाले बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल होना चाह रहे हैं, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आज से आप सभी को इस चैनल की ओर से क्लास टेंथ वालों के लिए हर चीज़ की पढ़ाई जा रही है ना, हर चीज़ मतलब हर सब्जेक्ट का पढ़ाया जाएगा। तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। टेंथ मैट्रिक बोर्ड परीक्षा दो हज़ार एक, दो हज़ार बाईस साइंस विज्ञान का मॉडल प्रैक्टिस सेट वन और भी मॉडल सेट का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं, star study dot com Google पे लिखिएगा या फिर लिंक आपको सीधे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जाके आप लोग इस वेबसाइट पे प्रैक्टिस सेट जरूर करना, ठीक है। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वेबसाइट पे आप लोग को सबसे पहले तो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव और साथ में जितने भी model set practice question, question bank और ऑनलाइन टेस्ट भी यहाँ पे उपलब्ध होने वाले हैं, ठीक है। चलिए हम लोग इस वीडियो में कवर करते हैं यहाँ पे मॉडल प्रैक्टिस सेट वन। ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के बिहार बोर्ड, यूपी, मतलब हर बोर्ड के क्वेश्चन एग्जाम्स के लिए ये आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो अगर आप भी क्लास टेंथ के छात्र हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट करके बताना कि आप लोग टोटल कितने क्वेश्चन जानते थे जितने भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। एक मॉडल सेट में जितने क्वेश्चन रहते हैं वो सारे हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, तो आप सभी के लिए यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये चीज़, ठीक है। हर एक टेंथ के छात्र जितने भी हैं इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि किसी अवतल लेंस के लिए फोकस दूरी जो होती है, देखो उत्तल लेंस होता है, एक अवतल लेंस होता है, ठीक है। उत्तल लेंस में फोकस दूरी जो होती है वो धनात्मक होती है, लेकिन अवतल लेंस में क्या होता है बताओ, अवतल लेंस में क्या होता है, ऋणात्मक होता है ना, क्योंकि उत्तल लेंस ये होता है तो इस तरीके के यहाँ पे एफ वन, यहाँ पे एफ टू, तो मुख्य फोकस ये होता है। और ये अवतल लेंस में आपका क्या होता है, इसी साइड है ना, इसी साइड एफ वन और एफ टू दोनों होते हैं, तो ये ऋणात्मक, इधर निगेटिव इधर पॉजिटिव होते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऋणात्मक निगेटिव, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। भाई काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। लेंस के लिए देखो जल का प्रयोग करते हैं, कांच का प्रयोग करते हैं, प्लास्टिक का, लेकिन मिट्टी भाई देखो मिट्टी का प्रयोग कर, समझ रहे हो ना बात, मिट्टी का प्रयोग कैसे होगा इसमें का, ए, मतलब लेंस में, तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो मिट्टी, ये आपका राइट आंसर हो जाएगी, मतलब मिट्टी का जो प्रयोग है ये नहीं किया जाता लेंस बनाने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। वास्तविक वस्तु है, ठीक है, रियल मतलब ये, ये वस्तु है, है ना, और आभासी पर मतलब इमेज, मतलब क्या बोलते हैं, इमेजिनरी प्रतिबिंब है, ठीक है। तो अब वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब जो बनता है वो किसमें बनता है? समतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण या फिर इनमें से सभी? तो ये बनता है आपका समतल दर्पण में। क्या बनता है? समतल दर्पण में वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब, है ना। तो उत्तल दर्पण में और अवतल दर्पण में बनता है, लेकिन आभासी और वास्तविक दोनों बनते हैं, लेकिन समतल दर्पण में सिर्फ और सिर्फ आभासी प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो याद रखिएगा तीन का option number A. Next question कि प्रकाश तरंग उदाहरण है। प्रकाश तरंग जो है किसका उदाहरण है? लाइट वेव। तो लाइट वेव जो है एक तरह का क्या है आपका विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है ये सारे, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि विरल माध्यम में प्रकाश की चाल सघन माध्यम की अपेक्षा क्या होती है। भाई देखो विरल माध्यम और सघन माध्यम होते हैं, चाहे आप किसी भी बात कर लें, है ना। ये मान लो कि इधर इस, विरल माध्यम है और ये इधर आपका सघन माध्यम है, तो विरल माध्यम से अगर सघन माध्यम में जा रहा है कोई भी प्रकाश की चाल, तो विरल माध्यम में जो प्रकाश की चाल होती है वो सघन माध्यम की अपेक्षा वो आपका अधिक होती है। विरल माध्यम में क्या होती है? अधिक सघन माध्यम से, ठीक है। तो याद रखिएगा, मतलब ऐसा समझो ना, पानी में ज़्यादा लाइट का प्रकाश जाएगा या फिर जो वातावरण है वायु में निर्वात में जाएगा, बिल्कुल निर्वात में जाएगा, है ना, जहाँ पे विरल माध्यम है, जहाँ पे इधर से उधर दिख रहा है आपको, ठीक है। तो option number B is the right. Next question कि इंद्रधनुष का भीतरी हिस्सा किस रंग का होता है? तो इंद्रधनुष का जो भीतरी हिस्सा है वो आपको बैंगनी रंग का होता है, है ना, बैंगनी रंग का। देखोगे इंद्रधनुष में कितने टोटल रंग होते हैं? सात, है ना। तो इसमें जो बीच का रंग होगा वो आपको बैंगनी देखे, देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मानव नेत्र दो है, अतः इनका दृष्टि क्षेत्र। भाई देखो ये कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन है, कभी कभी आपको एक आंख दिया मतलब मानव नेत्र एक है, अतः इनका दृष्टि क्षेत्र होगा। इसका मतलब यह है कि आप मानव जो है अपने आँख से कितने दृष्टि क्षेत्र को देख सकता है। तो भाई देखो 180 डिग्री, एक आंख से भी 180 डिग्री देखेगा और दो आँख मतलब 10 आंख भी रहेगा ना, तो 180 डिग्री ही दिखेगा। इसका मतलब ये हुआ रावण जी का, है ना, रावण को 10 सर थे, तो 10 सिर में अगर वो देखने की बात आई तो कितना देखेगा? 180 डिग्री ही देखेगा टोटल सिर से, है ना, तो ये सॉरी टोटल आँख से, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सात का option number A is the right. Next question से आठ नंबर कि जो नेत्र निकट वस्तु को साफ नहीं देख सकता। भाई देखो निकट वस्तु को साफ नहीं देख सकता ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं पता है? उसको हम लोग बोलते हैं दूर दृष्टि दोष। अगर ये निकट वस्तु साफ साफ दिखाई देता है तो उसको निकट दृष्टि दोष बोलते हैं, लेकिन साफ निकट की वस्तु अगर साफ नहीं दिखाई देता है तो उसको हम लोग दूर दृष्टि दोष कहते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को बता भी दूंगा कि कौन सा लेंस इसमें जब क्वेश्चन आएंगे ना तो मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा ताकि आप कभी ज़िंदगी में नहीं भूलोगे कि निकट दृष्टि दोष को कौन सा लेंस से हम निवारण करते हैं, मतलब उसका उपयोग करते हैं दूर करने के लिए, और दूर दृष्टि दोष को निवारण करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है मैं बताऊँगा जब इस तरह के प्रश्न आएंगे। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होते हैं वो आपको पता ही होगा, ओम होते हैं ना। रेसिस्टेंस का क्या होता है? ओम।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विभवांतर जो है किसमें गति प्रदान करने का काम करता है? पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो किसमें गति करने का? अरे भाई देखो, जब भी गति करने का प्रदान आए तो ये इलेक्ट्रॉन ही होगा, है ना, यही मूविंग करता है, मूविंग पार्टिकल है, तो option number B. Next question कि एक वोल्ट कहलाता है, तो एक वोल्ट हम लोग किसको बोलते हैं? देखो तो एक वोल्ट बराबर होता है एक जूल बटा एक कुलम, ठीक है, या फिर इसी को हम लोग बोल सकते हैं एक जूल जूल पर कुलम, मतलब एक वोल्ट बराबर क्या होगा, एक जूल पर कुलम, ठीक है, option number B is the right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि चुंबक के भीतर, है ना, चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की जो दिशा होती है वो क्या होती है? तो चुंबक के भीतर जो चुंबकीय क्षेत्र की रेखाएं की दिशा वो दक्षिण ध्रुव से उत्तर ध्रुव की ओर होती है ना, याद रखिएगा option number B is the right, दक्षिण ध्रुव से उत्तर। क्वेश्चन पढ़ लो कि चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा, ठीक है, वैसे तो उत्तर से दक्षिण होते हैं, लेकिन चुंबक के अगर भीतर की बात करें ना तो वो दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर रहते हैं, तो option number B is the right. विद्युत फ्यूज काम करता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत जो फ्यूज होते हैं वो काम करते हैं किस पे? तो भाई देखो धारा के उष्मीय प्रभाव पे करते हैं, ठीक है। <clears throat> इलेक्ट्रिक फ्यूज जो है, विद्युतीय फ्यूज, वो किस पे काम करता है? तो धारा के उष्मीय प्रभाव पे, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे विशाल स्रोत क्या है? <clears throat> पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे विशाल स्रोत आप लोगों को पता ही है भाई, लकड़ी, कोयला, सूर्य, चंद्रमा। तो सूर्य है, है ना, क्या है, सूर्य है ना पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे विशाल। और ये क्या है, नवीकरणीय, मतलब आज भी देगा, आने वाले दिन में दस साल बाद भी देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर कि जल विद्युत ऊर्जा किस प्रकार का ऊर्जा स्रोत है भाई? जल विद्युत ऊर्जा, तो ये भी आपका नवीकरणीय के रूप में आता है, क्योंकि नवीकरणीय में होता है ना, जो हम जिसको हम लोग उपयोग कर लेते हैं उसको फिर बार बार उपयोग मतलब हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। जैसे कोयला हो गया वो अनवीकरणीय है, मतलब एक बार अगर जला दिए उसको तो फिर बना नहीं सकते हम, लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं, तो ये नवीकरणीय हो जाएंगे जल विद्युत ऊर्जा। बायोगैस का मुख्य अवयव भाई सी एच फोर है ना, मीथेन बायोगैस का मुख्य अवयव है, पता ही होगा आप सभी को। निम्नलिखित में से कौन रेडॉक्स अभिक्रिया, देखो ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है और ये रिएक्शन वाले क्वेश्चन है, काफ़ी सारे रिएक्शंस होते हैं, तो इनमें से कौन सा रेडॉक्स अभिक्रिया है ना, इसमें बताना है आपको। तो ये होता है H two C L two two H C L, यही आपका क्या है, रेडॉक्स अभिक्रिया है, ठीक है, याद रखिएगा। इस तरह के प्रश्न आप सभी से पूछे जाते हैं, ठीक है। चूना पत्थर को उष्मा देने पर सी ए ओ और सी ओ टू प्राप्त होता है, बिल्कुल। इस अभिक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? चूना पत्थर को उष्मा देने पर यह विघटित हो रहा है ना भाई, देखो जब भी विघटित हो रही हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वियोजन, क्या बोलते हैं, वियोजन अभिक्रिया, ठीक है। जब भी ये दोनों मिल के जब चूना पत्थर निर्माण करेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, संयोजन, <clears throat> ठीक है। जब टूटेगा ना तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वियोजन अभिक्रिया, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस नंबर है कि लेड नाइट्रेट तथा पोटेशियम आयोडाइड के विलयन को मिलाने पर अवक्षेप बनता है, इस अवक्षेप का रंग कैसा है? काफ़ी शानदार प्रश्न है ये। श्वेत, भूरा, नीला या फिर पीला। तो option number A is the श्वेत। लेड नाइट्रेट है ना और पोटेशियम आयोडाइड के विलयन को मिलाने पर जो अवक्षेप बनता है, प्रोडक्ट बनता है, इस अवक्षेप का रंग कैसा होता है? तो वह श्वेत कलर का होता है ना। रिएक्शन जब कराते हैं इसको तो ये अवक्षेप बनता है इसको, ठीक है, तो उस अवक्षेप का रंग श्वेत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अम्ल या क्षारक की प्रबलता की जांच की जाती है। अम्ल या क्षारक की प्रबलता की जो जांच की जाती है वो किससे? तो पीएच स्केल से, है ना, पीएच मान से या फिर पीएच स्केल से। Option number A is the right. दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? तो दही में जो है अम्ल पाए जाने वाला जो होते हैं वो क्या होता है? लैक्टिक अम्ल। क्या होता है? लैक्टिक अम्ल। Option number C is the right, lactic अम्ल पाया जाता है। Next question, C six H six का आणविक द्रव्यमान होता है? तो भाई सी सिक्स एच सिक्स का भाई निकाल लो, है ना, तो बारह गुने छः और ये छः अठहत्तर होते हैं ना, तो option number C is the right, seventy eight, क्योंकि छः गुने बारह और ये प्लस आपको छः गुने एक, तो ये बारह छक्के बहत्तर और ये प्लस छः तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी एट, <clears throat> है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र क्या होता है? काफ़ी साधारण क्वेश्चन है। सोडियम बाइकार्बोनेट होते हैं, एक सोडियम कार्बोनेट। जब भी सोडियम कार्बोनेट की बात आए तो N A two C O three होते हैं, ठीक है, और ये होता है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, तो याद रखिएगा ये चीज़। ये होते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट और ये होता है सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, धोने का सोडा और एक खाने का सोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? भाई देखो उपधातु मेटलॉइड है ना, एक मेटल नॉन मेटल एक मेटलॉइड होते हैं। तो भाई देखो इसमें से बताओ कौन सा धातु है जो उपधातु है, तो ये एस बी है ना, S B, option number D is the right, S B एक क्या है? उपधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी कम है उपधातु जो आप लोग याद रख सकते हो और उसी में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो वो कौन सा उत्पाद बनाता है? जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनाता है बताओ? Option number D, N A two Z N O two plus H two, sodium hydroxide, ठीक है, और ये जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनाता है, यही ना है, तो N A two Z N O two, उसके बाद जो हाइड्रोजन बचता है वो अवक्षेप के रूप में अलग हो जाता है गैस के रूप में, ठीक है, तो option number D is the right. Ferrous sulphate crystal का रंग होता है, फेरस सल्फेट क्रिस्टल का जो रंग होता है वो क्या होता है? हरा। Option number B is the right. ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? अरे भाई इतना शानदार क्वेश्चन है ना, किसे चाकू से काट सकता है? वो होता है लिथियम। क्या होता है? लिथियम, है ना।
सोडियम भी होता है, लिथियम। कार्बनिक यौगिकों में तत्वों के बीच कैसा बंधन होता है? कार्बनिक यौगिकों के में तत्वों के बीच कैसा बंधन होता है? तो होता है सहसंयोजक बंधन। क्या होता है? सहसंयोजक बंधन, ठीक है, कोवैलेंट बॉन्ड, वैलेंट बॉन्ड। तो निम्नलिखित में से कौन सहसंयोजी यौगिक है? सहसंयोजी यौगिक सी एच फोर, क्या होगा? C H four, methane, ethene का सूत्र, अरे एथीन मिथीन है। देखो एक होता है पता है ना, एल्कीन, एल्काइन और एल्कीन, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। तो ये एल्कीन है मतलब एथीन है, तो एल्कीन में पता है नहीं होता है C N H two N. तो बताओ जल्दी से क्या होगा? सी टू एच फोर, देखने से लग रहा था क्या होगा? सी टू एच फोर है ना। चलिए एथीन है ये, मिथीन, मिथीन का क्या होता है? सी एच टू, एथीन है तो ये C two H four. Next question कि अक्रिय तत्व कौन सा है? भाई देखो निष्क्रिय, अक्रिय या फिर हैलोजन एक ही बात है, तो ये हीलियम होते हैं एच ई, ठीक है। देखो एच ई होते हैं, नियॉन होते हैं, आर्गन होता है, क्रिप्टन होता है, जेनॉन होता है और रेडॉन होते हैं। ये सारे क्या है? अक्रिय गैस है, अक्रिय तत्व, ठीक है, याद रखिएगा। न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की मुख्य कमी क्या थी? तो न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत, अष्टक थ्योरी था एक, उसमें से कौन सा मुख्य कमी? इसमें केवल छियासी तत्व थे, यह केवल हल्के तत्वों के लिए ठीक से लागू हो पाया, इसमें अष्टक त्रिक में विभाजित था। उपयुक्त देखो option number B is the right, ये आपका सही है। यहाँ पे यह केवल हल्के तत्वों के लिए ही ठीक से लागू हो पाया था, ठीक है। सिराएं, धमनी और सिरा आप लोगों को पता ही होगा। तो सिराएं जो है अशुद्ध रक्त पहुंचाती है कहाँ पे? तो शरीर के अंगों से हृदय की ओर, हृदय से शरीर की ओर, हृदय से फेफड़े की ओर। तो वो सिरा अशुद्ध रक्त बहता है, धमनी में शुद्ध रक्त और सिरा में अशुद्ध रक्त। तो ये क्या होता है ना, अंगों से, शरीर के विभिन्न अंगों से वो हृदय की ओर पहुंचाती है, है ना। फिर हृदय में क्या होता है, ये आपका शुद्ध होके फिर पूरे शरीर में पहुंचता है धमनी के द्वारा, ठीक है। सिराए के द्वारा क्या होता है, शरीर के अंगों से हृदय की ओर। Option number A. Next question है कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। तो मनुष्य में जो किडनी है एक तंत्र का भाग जो संबंधित है आपका उत्सर्जन से। Option number C is the right, उत्सर्जन। नेक्स्ट है यहाँ पे कि खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? तो खुला परिसंचरण तंत्र जो पाया जाता है ये आपका कॉकरोच में। Option number B is the right. Next question कि निम्नलिखित में से कौन एक उभयलिंगी जंतु है? उभयलिंगी जो नीचे और ऊपर दोनों जगह रहते हैं तो वो केचुआ होता है। Option number A is the right, केचुआ।
मानव में डायलिसिस थैली है, डायलिसिस थैली कौन से होते हैं? तो ये नेफ्रॉन होते हैं मानव में डायलिसिस थैली का, ठीक है। किसी भी मादा के मूत्र में कौन सा हार्मोन उसके गर्भवती होने का प्रमाण बनाता है, बताता है? किसी भी मादा के मूत्र में कौन सा हार्मोन उसके गर्भवती होने का प्रमाण है? तो वो आपका H C G uri H C G hormone, ठीक है। अगर एच सी जी हार्मोन उसके मतलब यूरिन में अगर होते हैं, प्रमाण मिलता है, तो ये आपको उसका मतलब ये गर्भवती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कि पौधों में प्रकाश की ओर गति कहलाता है। पौधों में जो प्रकाश की ओर गति कहलाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्रकाश अनुवर्तन की गति, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा ये, इनमें से कौन अलैंगिक जनन की विधि है? बीजाणु जनन, मुकुलन, विखंडन या फिर इनमें सभी। अलैंगिक जनन की विधि ये सारे हैं, है ना, इनमें से सभी आंसर हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने दोस्तों कितने क्वेश्चंस किए हैं टोटल? चालीस क्वेश्चंस किए हैं, ठीक है। और ये मॉडल सेट वन था। इसी तरीके के हर सब्जेक्ट के मॉडल सेट आने वाले हैं आप सभी के लिए, तो ये आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि इसी तरीके से हम लोग जैसी ही नया वीडियो लेकर आऊँगा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय सभी को।